Of class third here I am back with a new chapter chapter number 11 introduction to fraction. Fraction क्या होता है स्टूडेंट्स आपने अभी तक क्या समझा कि डिवाइड कैसे होता है? डिवाइड यानी क्या होता है? किसी भी चीज़ को बांटना, किसी भी चीज़ को इक्वल बांटना, उसको डिवाइड कहते हैं। ठीक है? कुछ भी पार्ट को आप बांट सकते थे। अब आपको बताना है एक होल पार्ट का फ्रैक्शन यानी आ, किसी चीज़ का एक हिस्सा। ये बोल सकते हो आप। A whole part is made up of all the parts of one shape और अ ग्रुप कोई भी एक पूरा पार्ट जो आप बोलते हो, जिस पूरा पार्ट जिसे बोलते हो, वो किसी ना किसी एक पार्ट्स ऑफ़ ग्रुप से बना होता है। नहीं समझ में आ रहा है? चलो एक एग्जांपल लेते हैं। Here you can see an apple और पिज्ज़ा एप्पल जो है, ये एप्पल आप ऐसे पूरा सेगा नहीं खाते हो, आप ऐसे काट काट के खाते हो, है ना? तो इमेजिन करो कि हमने क्या किया है एप्पल का ये पार्ट निकाल लिया है। तो ये जो पार्ट है हमने एप्पल का निकाला है, ये हम फ्रैक्शन में डिनोट करेंगे, क्योंकि हमने क्या किया, एक बहुत सारे छोटे छोटे पार्ट्स का एक पूरा एप्पल था, उसमें से एक पार्ट निकाल लिया। सेम ईयर पिज्ज़ा है, पिज्ज़ा में कितने टोटल पार्ट्स है? One two three four five six seven eight nine nine parts है पिज्ज़ा में। तो अब हम इसमें क्या कर रहे हैं? मान लो कि इसमें से आपके फ्रेंड्स आए और आपने उसको दो दे दिए, ठीक है? तो दो पार्ट्स आपने दे दिए। तो आपके पास कितने बचे? One two three four five six seven तो आप कैसे बताओगे आप कि आपके पास कितने बचे हुए हैं? तो आप सिंपली बोलोगे कि मेरे पास थे नाइन पार्ट्स और उसमें से मैंने दे दिए टू मतलब टू अपॉन नाइन पार्ट आपने अपने फ्रेंड्स को खिला दिया, यानी कि ये हिस्सा। तो अभी आपको कुछ कुछ समझ में आने लगा होगा कि ये क्या कहलाता है? फ्रैक्शन कहलाता है। किसी भी चीज़ का इक्वल पार्ट होना लेकिन ज़रूरी है, ठीक है? ये इक्वल पार्ट्स है सारे। अगर इक्वल पार्ट्स नहीं है तो आप उसको नहीं बांट सकते हो। Complete the given drawing to create a whole आपको क्या करना है? इसको कंप्लीट करना है ताकि आप पूरी होल ड्राइंग बना सको। कैसे करना है? जस्ट देखो, ये आपको जो लाइंस दी हुई है ना, इस लाइंस को आपको ड्रॉ करते जाना है और कंप्लीट करते जाना है। ये जो ऐसे ऐसे करके ये ऐसे बनेगा बनेगा और फिर इसको लीफ को कंप्लीट करो, जैसे ये कंप्लीट हुआ है, देखो ऐसे। आपको ये खुद बन जाएगा, बहुत इजी सा है, बस आपको क्या करना है, ध्यान से इसके फिल करना है। तो ये आपको ऐसे करके इमेजेस को कंप्लीट करना है। Okay I hope you all understand this अब आप कंप्लीट कर लेंगे इसको, जैसे मैंने अभी एक करके आपको दिखाया। ये क्या हुआ? सर्कल कंप्लीट हो गया। हुआ सर्कल कंप्लीट अब इसके लीव्स कंप्लीट करेंगे। ऐसे करके आपको क्या करना है? इसको कंप्लीट करना है। ये ऐसे जाएगा। सिमेट्री बनाना है।
कंप्लीट, ठीक है? यहाँ भी ऐसे ऊपर के साइड। तो ये ऐसे करके आपको इस इमेजेस को पूरों को कंप्लीट करना है, ठीक है? तो ये आपका होमवर्क है, you will do it yourself. Next is parts of a whole, collective और अ सेट ऑफ ऑब्जेक्ट्स। यहाँ पे आपको होल पार्ट्स या कलेक्टिव सब्जेक्ट्स का एक पार्ट बताना, जैसे कि आपको दिख रहा है ये ग्रुप ऑफ स्टार्स है, इसमें सिर्फ एक ऑब्जेक्ट क्या है जो कलर्ड नहीं है। तो यहाँ पे आपको ऐसे ही लाइक वाज कंप्लीट करना है मिसिंग हार्ट को। यहाँ पर भी देखो एक हार्ट को मिस कर दिया इन्होंने, बाकी सब कलर किया है। तो ये हार्ट कौन सा पार्ट है इसका, एक बोल सकते हैं one, one two three four five six seven eight nine, one ninth part है इसका। तो ऐसे करके आपको, और अनइक्वल पार्ट्स क्या होते हैं ये तो एक बार मैं बता देती हूँ। अनइक्वल पार्ट्स क्या होते हैं और अच्छे से समझने के लिए मैं आपको एक और स्टोरी बताती हूँ। Once Daffy the dog found a biscuit. Daffy इस डॉग का नाम है, उसको एक बिस्किट मिली। कहाँ से मिली? कॉर्नर पे, जो स्ट्रीट की कॉर्नर थी वहाँ पर मिली, और वो बैठकर बिल्कुल पीसफुली उसको खाने के लिए जा रहा था। When he was about to eat, जैसे ही वो बिस्किट खाने जा रहा था उसी टाइम किटी आ गई। किटी कौन है? उसकी एक फ्रेंड है। Now he had to divide the biscuit into two equal parts. अगर आपका फ्रेंड कभी आप खाना खा रहे हो उस टाइम आता है तो आप बोलते हो ना कि ले तू भी खा ले ऐसे करके, तो ये भी अपने फ्रेंड को शेयर करता है, बोलता है आधा आधा करके हम दोनों खा लेते हैं। Help him to do the folding. अब आप इस बिस्किट को दो टुकड़े में कैसे करोगे? इक्वल पार्ट्स में बांटना है, क्योंकि आप उसको अगर बराबर नहीं दोगे तो आपका फ्रेंड बुरा मान जाएगा। तो आप क्या करोगे, इसको बीच में से हाफ कर दोगे, है ना? हाफ कर दिया, तोड़ दिया, स्प्लिट कर दिया दो पार्ट में, और अब आधा ही खा लेगा, आधा ही खा लेगा। अब इन्होंने तोड़ा ही था, उतने ही टाइम में आ, उसकी एक और फ्रेंड रिट्टी आ गई। रिट्टी कौन है? और रेट है, वो आ गई। अब उसको पता, इसको नहीं देंगे तो उनको बुरा, उसको बुरा लग जाएगा। तो यहाँ पर वो रिट्टी को बोलते हैं कि अब हम इसके तीन पार्ट करते हैं, ठीक है। ये तोड़ने ही जा रहे थे बिस्किट, उतने ही टाइम पे, even this time before he break down, ये तोड़ने से पहले ही थ्री पार्ट्स में तोड़ने वाले थे, उससे पहले ही स्पैरो आ जाता है, शिनी नाम है उसका। तो शाइनी आता है और शाइनी भी बिस्किट अब उसको भी शेयर करनी पड़ेगी क्योंकि आपका फ्रेंड आ गया है तो आपको देना ही पड़ेगा उसको। बोलती है ना मम्मी कि आपके फ्रेंड को भी दो थोड़ा सा, तो अब ये भी आ गया तो इसको भी देना पड़ेगा। अब चार पार्ट में बिस्किट को बांटना है, तो अब क्या करेंगे इस बिस्किट को, ऐसे तो हम तोड़ ही चुके हैं, ऐसे तोड़ देंगे। तो ये चार इक्वल पार्ट में बिस्किट बन गई। अब यहाँ पर एक डेफी खा सकता है, एक किट्टी खा सकती है, एक रिट्टी खा सकता है और एक शाइनी खा सकता है। तो ये सारे इक्वल पार्ट में बढ़ गए और इससे पहले कि कोई और आए इधर, ये चारों अपने अपने पार्ट्स को लेकर खा लेते हैं। ये स्टोरी का मतलब क्या था स्टूडेंट्स? ये स्टोरी का मतलब ये था कि this biscuit is the story is a whole. यहाँ स्टोरी में बिस्किट पूरी थी, ठीक है। Each friend got a part of the whole, हर एक फ्रेंड को उसका एक पार्ट मिला। The biscuit each friend share, जो बिस्किट उन्होंने एक दूसरे के साथ शेयर की वो कहलाएगी फ्रैक्शन। यानी अगर आपसे कोई पूछे कि डेफी के हिस्से में कितनी बिस्किट आई? तो आप बोलोगे वन फोर्थ। क्यों? क्योंकि आपने एक बिस्किट के चार टुकड़े किए। किए और डेफी को उस टुकड़े में कितना मिला? वन फोर्थ मिला, एक पूरे होल का। तो होल पार्ट को ही जब आप डिवाइड करते हो, यानी बांटते हो, जैसे इसमें बिस्किट को बांटा, उसे हम फ्रैक्शन कहते हैं। और समझने के लिए हम एक्सरसाइज पे आते हैं। यहाँ पे आपको बताने हैं इक्वल और अनइक्वल फ्रैक्शंस क्या है, उसको कलर करना है। इक्वल फ्रैक्शन स्टूडेंट कैसे समझेंगे? जैसे कि देखो, ये पार्ट और ये पार्ट इक्वल है और ये पार्ट और ये पार्ट इक्वल है, ये चारों पार्ट इक्वल है, it means ये क्या है, इक्वल वाला है, तो इसको आप कलर कर दोगे। नेक्स्ट क्या है, इसमें देखो ये वाला और ये वाला इक्वल कहाँ से दिख रहा है आपको? दिख रहा है कि ये छोटा है, ये बड़ा है, ये थोड़ा चौड़ा है, ये थोड़ा लंबा है, तो ये इक्वल नहीं है, इसको कलर नहीं करेंगे। तो दोनों में से कौन इक्वल है अब आप पहचान लोगे, जिसमें क्या है, सिमेट्री है, बिल्कुल इधर भी सेम है और उधर भी सेम है, तो वो क्या कहलाएँगे, इक्वल कहलाएँगे। जैसे कि ये है, तो यहाँ पे इस वाले को आप कलर करोगे, कलर का आप कोई भी कर सकते हो, क्रेयॉन, पेंसिल, जो भी आपके पास हो। फिर आपको देखना है ये इक्वल पार्ट है क्या, देखो ये ट्रायंगल है और ये ऐसे पॉलीगॉन टाइप है, रेक्टेंगल टाइप, तो क्या ये दोनों इक्वल है? नो। तो कौन सा वाला इक्वल है? ये वाला इक्वल है, तो आप इसको कलर करोगे। इसमें कौन सा इक्वल है? ये हार्ट का शेप क्या दोनों इक्वल साइड है? नहीं है, तो ये दोनों इक्वल है क्या? यस, तो आप इसको कलर कर दोगे। यहाँ चेक करो, ये तीनों इक्वल पार्ट्स में है क्या? यस, तीनों इक्वल पार्ट में। देखो नोटिस करो, तीनों इक्वल में। यहाँ तीनों इक्वल में है क्या? नो, because ये ज़्यादा चौड़ा है, ये उससे कम और ये उससे कम। यहाँ पे इक्वल है चारों? नो। क्यों नो? आप तो बोलोगे मैम लाइन तो तीनों में खींची है, ये तीनों इक्वल है। नो बेटा, आप देखो सर्कल में ये वाला हिस्सा जो है, ये वाला हिस्सा, ये इसके इक्वल बोल सकते हो आप, और ये वाला इसके इक्वल बोल सकते हो, लेकिन सारे पार्ट इक्वल होंगे ना तभी आपको कलर करना है। तो यहाँ सारे पार्ट्स इक्वल है, ये हिस्सा ले लो, चाहे ये हिस्सा ले लो, चाहे ये हिस्सा ले लो। अगर आप पिज्ज़ा का ही, चलो मान लो केक आया है आपके घर में, केक राउंड होता है, केक की अगर आप मम्मी ऐसे कटिंग कर रही है तो आप थोड़ी आप बोलोगे नहीं मम्मी गलत है, ये वाला कम है, ये वाला ज़्यादा है। और अगर वो केक का अपन चार हिस्सा ऐसे करेंगे तो सबको इक्वल मिलेगा, इसका मतलब ये क्या है, इक्वल पार्ट कटिंग है, तो इसको आप कलर करोगे। नेक्स्ट is ये स्टार है, ये तो साफ दिख रहा है कि ये दोनों छोटे छोटे पार्ट है, ये दोनों बड़े बड़े पार्ट, तो यही वाला होगा आंसर, तो इसको कलर कर देंगे। यहाँ पे ये ख़त्म। अभी बॉय को भी कलर कर लेना, ठीक है, ये बिल्कुल सुना सुना लग रहा है। यहाँ पे आप आओगे टिक द करेक्ट ऑप्शन, तो यहाँ पे आपको क्या टिक करना है कि बताना है कि शेप्स इक्वल है या अनइक्वल है। जस्ट लाइक this, यहाँ पे ये छोटा है, ये छोटा है, ये छोटा है, कुछ भी इक्वल नहीं है, तो ये क्या आएगा, अनइक्वल में टिक होगा। ये दोनों बराबर है तो ये इक्वल है, ये दोनों बराबर है, ये दोनों बराबर है, ये तो, अरे इसके तो चारों बराबर है, it means ये क्या है, इक्वल है। ये ये छोटा वाला है और ये चौड़ा है, ये गलत है, यानी ये अनइक्वल वाला है।
यहाँ ये क्या इन दोनों को बराबर में बांट रहा है? अगर कोई आपको देगा कि ये है आपकी कुकी, चौकौन कुकी, अब उसको इतना तोड़ेगा और आपको इतना पार्ट देगा, तो आप बोलोगे नहीं ये नाइंसाफी मुझे छोटा वाला दिया, तो ये क्या है? अनइक्वल वाला है, अनइक्वल। ये अनइक्वल है ऑब्वियसली। अगर बिस्किट को आप इतना टुकड़ा बांट के दोगे अपने भाई को, छोटे बहन को, तो वो बिल्कुल आपसे लड़ने लग जाएगी, तो ये भी अनइक्वल है। ये तीन फ्रेंड्स में अगर आपको बिस्किट तोड़ के बांटनी है तो ये इक्वल पार्ट्स में बट रही है, यस। ये इक्वल पार्ट्स में बट रही है, यस। ये इक्वल पार्ट में बट रही है, यस। आप पिज्ज़ा को ऐसे ही तोड़ के खाते हो ना ताकि सबको इक्वल मिले। फिर यहाँ पर गलत कटा है, अनइक्वल है। ये हमारा कंप्लीट हो गया लेट्स ट्राई वन। मिलते हैं अगली क्लास में with a new chapter. I hope आप सबको ये चैप्टर पसंद आएगा। Good bye.